आरा सर के डीम कोठी रोड में आरा वाल पेपर्स एंड इंटिरियर दुकान का शुबारम किया गया जिसका उद्घाट एंड नगर रामलया समिती ट्रस्ट के अध्यक चिस्ता संभावना आवाशी विद्यालिक प्रचारे डॉक्टर अर्चना सिंग वर संभावना आवाशी विद्यालिक निदेशक डॉक्टर कुमार द्विजेंद्र ने फीता काट कर किया इस मौके पर दुकान की प्रोप्राइटर जोती सिंग के द्वारा डॉक्टर अर्चना सिंग को माता की चुन्री उढ़ा कर शम्मानित किया गया वहीं इस दोरान हैंड बॉल अर्चन के अध्यर्च राकेश सिंग के द्वारा आगत अतितियों का श्वागत माता की चुन्री सिखी गई मौके पर मेजराना प्रताप सिंग गुड्डू सिंग बभगान रामकुमार शिंग अवधेश पांडे सहित कई लोग थे बतादे की आरा वाल्पेपर और इंटेरियर दुकान में 3D, 3D लेमिनेट, HD, नन्वन, एंबोस्ट पीवीसी पेपर पर कस्टमाइज़ ग्राफिक्स अवं सिंगरी, वाल्पेपर, कोरियन वाल्पेपर, वाल्पेपर, वाल्पैनल, सिलिंग पैनल, पीवीसी पैनल, अगर अपने घर को सजाना हो और घर में इंटेरियर डिजाइनिंग करानी हो तो इसके लिए आरा वाल्पेपर और इंटेरियर के पास पहुँचे जहां कम कीमत में आपके घर को सुन्दर बना दिया जाएगा आरा वाल्पेपर और इंटेरियर के सुन्चालक ने बताया कि हमारी यही कोशिस है कि आरा सहर में लोगों को इंटेरियर डिजाइनिंग के लिए कहीं और जाने के ज़िवरत न पड़े हम आरा में ही लोगों को बेतर शुधा प्रदान करें ताकि उनका घर काफी सुन्दर लगे आकरशक डिजाइनिंग के साथ साथ घर में वाल्पेपर या पीवी सी लगाने के लिए आप यहां संगपर्क करशकते हैं सबसे पहले तो आज विजया दस्मी है सभी नगरवासियों को और यहां उपस्तित सभी लोगों को विजया दस्मी की बहुत-बहुत शुब कामना है आरावाल पेपर कोई नया नाम नहीं है लेकिन इसको एक प्लेस देके और एक अस्थान देके ऑफिशियली आज इसका उद्गाटन किया गया है इसकी प्रोप्राइटर जोती जी है और राकेस जी जो कि सभी लोग जानते हैं कि हाई स्कूल के टीचर भी है और उनकी पत्नी इसका देखरेक करती है तो जाहिसी बात है जो भी पतलब आजकर इंटीरियर को तो लेडी जन सभी कर रहे हैं लेकिन जो एक पैदा ऐसी जिसक बहुत शुब कामना है वाल पेपर के उध्घाटर में हुए हैं उध्घाटर नगर रामलीला समस्ट की अध्यक्ष डॉक्टर अचना सिंग और संभावनाई स्कूल के प्रिंस्पल ने इसका उध्घाटर किया नगर नामलीला स्ट्रस्ट के सभी पदाजिकारी इसे उध् सित्वे हैं वाल पेपर आज के डेट में प्लास्टर और टाइल्स का विकल्ब के रूप में आया है और आरा में पहली बार यह जोती जी हैं और आकेस भी इसकोले कर आए हैं और यह काफी लोग इससे प्रभावित हैं जैसा कि मेजर सहीं ने बताया कि इनको इच्छा हो र ले उसी तरीके से मुझे भीच्छा हो रही है देखके कि भाई अब जो टाइल्स होगा रहे हैं उसके अच्छा है कि वाल पेपर हम लगवा ले इसमें एक फादा यह है कि माली जी दो चाल सार में मेरा मन भर गया है उससी याइन से तो फिर अगली बार हम लोग दूसरा व कुछ किया जाए यह आरा वॉल पेपर के लिए हम यह किये कि मतलब हम अपने इस सहर में छोटा सा अपना दुकान खोले और सबसे सस्ता सुभी इस्ता भर को सजाने की लिवस्था ले लोग तो देखिए बहुत को रभाविक हैं उनलों को मतब यह वाल पेपर और यह अगर आज कल पेंडी का तो धीरे-धीरे खतम हो रहा है तो इसलिए सोचे की मतलब पर का क्या जाए जो कि कुमारी धन्यवाद अब आप लोग कंडले बोला करेंगे आज हम लोग वाल पेपर का है हम तो फस्ट बार मने बाकी होगा लेकिन यहां पर यह जगह पर जो वाल पेपर जो वाल का आरा वाल पेपर खुला यह बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे देखकर मुझे लग रहा है कि घर हम अपने ही घर में पूरा वाल कहीं लगा ले क्योंकि आजकल तो दिकुरेशन का चीज है आए पेपर लगाने के बाद वो जो पेंटिंग कराते हैं साल में दो साल में वो हमें लगता है कि नहीं करना पड़े आरा बासियों को बह हमारी प्रप्राइटर को बहुत बहुत धन्यबाद दूंगा कि आज ही इनोंने हम लोग को बुला कर दुकान का उद्गातन कराया इसके लिए बहुत-बहुत सुबकामना है भगवान करें दिन दुनी रात चोगनी इनकी दुकान से रखें सब्सक्राइब करें दुकामना चाहूंगा उसके बाद मोरातिकर दून को हांडिक सुपकामना चाहूंगा कि आज के दौर में जो मर्बल टाइस का जबाना चाहिए उस दौर में यह वाल प्रोपर सभी जगान से उठाकर और आरा ऐसे जगा और इतना भूम थे जो कि सब्सक्राइब करें तो इनका देन है यह मेरी धरमपत्नी है इन्होंने कहा कि हम घर बैठे बैठे क्या करेंगे हम बच्चे चले जाते हैं हम नौकरी में है तो यह दिन में का समय कटना मुस्किल हो गया था तो इन्होंने कुछ हैसा हम को दिया जाए सबसे आसान है तो सहर में मैंने जहाता सुना कि बहुत मंगे रेट में इसमों लगाया जा रहा है एक मन्य प्रोफेसर केके सिंग यह हैं उनके हमारा आना जाना है तो बोले कि हमारे एक रूम का 45 रुप्य मिल हो गया हम कि नहीं भई इतना तो है ही नहीं तो अब हमने एद का चक हो जाए और सारी बेवस्ताय हम दे सकें